Hello class 12th student, good morning. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। तो अब हम क्या कर रहे हैं आज, आज हम कर रहे हैं बच्चों टिग्नो inverse trigonometry के case study के क्वेश्चन। जैसे आपको पता है कि सीबीएसई ने एक नया फॉर्मेट दिया है जिसमें आपके दो एग्जाम होने, एक नवंबर और दिसंबर में टर्म फर्स्ट होना है और एक मार्च और अप्रैल में हमारे पास टर्म सेकंड होना है, ठीक है। अब टर्म फर्स्ट में जो हमारे पास case study वाले भी क्वेश्चन आएंगे, बाकी MCQ वगैरह में है, लेकिन case study सीबीएसई ने नया सैंपल पेपर लॉन्च किया जिसमें सारे चैप्टर के case study के क्वेश्चन हैं। फर्स्ट चैप्टर के case study के क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ दो वीडियो में, पांच क्वेश्चन थे फर्स्ट चैप्टर के, तो वो दो वीडियो में हो चुके हैं। अगर आपको वो देखने हैं तो आप ऊपर आई बटन पे देख लीजिए या डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा। और अब हम क्या करेंगे, चैप्टर नंबर सेकंड कर रहे हैं आज, inverse trigonometry के क्वेश्चन कर रहे हैं। inverse trigonometry में case study के दो क्वेश्चन लॉन्च किए सीबीएसई ने, दोनों मैं आपको इस वीडियो में करा रहा हूँ, बड़े ध्यान से करो और एक बार प्रैक्टिस कर लो। तो बाकी आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और ऑल बेल आइकन पे प्रेस कर देते ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो आप तक नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। तो देखें बच्चों बोल क्या रहा है, ये बोल रहा है two man on either side of a temple thirty metre high. एक टेम्पल की हाइट दे रखी थर्टी, ये जो टेम्पल दिख रहा है इस टेम्पल की हाइट मेरे पास जो दे रखी है वो दे रखी है हमारे पास thirty metre. Observe the top of angle of elevation alpha and beta. ये दोनों पर्सन जो है टेम्पल का एंगल ऑफ एलिवेशन देख रहे हैं जो नीचे से ऊपर दिखता है, that is alpha and beta. ये पर्सन ए है, यहाँ ए लिखा है छोटा छोटा, तो ये जो एंगल, ये वाला एंगल देख रहा है, मैं यहाँ पर बड़ा सा लिख देता हूँ अल्फा देख रहा है। ये पर्सन हमारे पास यहाँ पर सी लिखा हुआ है इन्होंने, तो ये वाला जो एंगल दिख रहा है, देखो ये वाला जो एंगल बन रहा है यहाँ पर बड़ा सा लिख देते हैं, ये बीटा है हमारे पास, ये वो बोल रहा है। The distance between two man is forty root three. तो यहां से लेकर यहां तक दोनों के बीच का जो डिस्टेंस दिख रहा है बेटा, that is forty root three metre. Total distance, दोनों के बीच का टोटल डिस्टेंस है फोर्टी रूट थ्री मीटर। आगे बोल रहा है first person A is thirty root three metre. ये जो पहला पर्सन यहाँ पर खड़ा है यहां से और जो टेम्पल के बीच का डिस्टेंस है वो है थर्टी रूट थ्री। अब आपने ये चीज बड़े गौर से देखनी है, अगर यहां से यहां तक थर्टी रूट थ्री है टेम्पल के सेंटर तक, तो ये यहां से आगे हो जाएगी टेन रूट थ्री। क्यों हो जाएगी सर? टोटल डिस्टेंस हमारे पास फोर्टी रूट थ्री है, यहां से लेकर यहां तक फोर्टी रूट थ्री। अगर ये थर्टी रूट थ्री तो ये टेन रूट थ्री हो गई दूसरा पर्सन, यानी एक पर्सन अगर थर्टी रूट थ्री पे खड़ा है तो दूसरा टेन रूट थ्री पे होगा, तभी ten plus thirty forty root three आएगा। क्लियर है यहां तक? अब क्वेश्चन हमारे पास बोल रहा है we have to find C A B. तो हम देखें जरा एंगल सी ए बी कौन सा है, ठीक है।
एंगल सी ए बी मैंने देखना है, तो एंगल सी ये रहा सी ए बी, इधर से चलेंगे तो सी ए बी ये वाला एंगल है, अल्फा वाला एंगल हमें निकालना है। तो मैं आपको यहाँ पर ये ट्रायंगल ऐसे समझा देता हूँ। सपोज दैट ये ट्रायंगल हमारे पास ऐसा बना हुआ है, ठीक है। ये टेम्पल है, टेम्पल की हाइट दे रखी थर्टी और ये जो बेस है that is thirty root three metre, ये हमारे पास बेस है, ठीक है। और ये मेरे को अल्फा निकालना है, तो वो अल्फा हमें किसकी टर्म में निकालना है, साइन की टर्म में। अब साइन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, तो यहां से तो अभी आइडिया नहीं लग रहा है, फिलहाल मैं इसमें परपेंडिकुलर बेस में टेन थीटा लगा सकता हूं, that is perpendicular upon base. Perpendicular है थर्टी, बेस है थर्टी रूट थ्री, तो इसको अगर कैंसिल करेंगे तो हमारे पास आ गया वन बाई रूट थ्री। यहां तक आपको समझ में आया? अगर ये वन बाई रूट थ्री आए तो अब मैं इस ट्रायंगल को ऐसे फॉर्म कर देता हूं, ज्यादा इजी पड़ेगा क्वेश्चन, कि मैंने परपेंडिकुलर को बनाया वन, बेस को बनाया मैंने रूट थ्री। अब मैं यहां से हाइपोटेन्यूज निकाल देता हूं पाइथागोरस से। क्या होता है Pythagoras? Hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square, ये सब निकाल सकते हो। हाइपोटेन्यूज स्क्वायर परपेंडिकुलर वन का स्क्वायर, बेस रूट थ्री का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा हमारे पास कितना, फोर। हाइपोटेन्यूज आ जाएगा रूट फोर, वन का स्क्वायर वन, रूट थ्री का थ्री, थ्री प्लस वन फोर, यानी हाइपोटेन्यूज आया हमारे पास two. So this one is two. अब आपने मेरे को ये बताना बेटा कि यहां पर हमें निकालना है साइन की टर्म में, तो साइन थीटा क्या होता है, मैं यहां पर आपको बता देता हूं। साइन थीटा वो होता है पी अपॉन एच, ठीक है, यहां कर देते हैं sine theta P upon H होता है। तो साइन अल्फा, ये एंगल क्या था, अल्फा था, तो परपेंडिकुलर क्या हुआ यहां पर वन और हाइपोटेन्यूज हुआ टू हुआ। साइन अल्फा हमारे पास ये आ गया कितना, वन बाई टू। मेरे को अल्फा निकालना है, ये एंगल अल्फा निकालना है किसकी टर्म में, साइन की टर्म में। तो अगर अल्फा निकालूंगा तो साइन इधर जाएगा और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दूसरी तरफ जाके inverse trigonometry बन जाते हैं। Is it clear? तो साइन निकालेंगे, अल्फा निकालेंगे, साइन इधर इनवर्स बन के चला जाएगा। I hope first वाला पार्ट आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तो अब आते हैं हम इसका सेकंड पार्ट, इसी क्वेश्चन का हमारे पास सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट में बोल रहा है एंगल हमें कौन सा निकालना है, ये जरा हम देखें। सेकंड पार्ट में निकालना है C A B. Angle C A B मतलब वही हुआ, देखो ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, तो सी ए बी मतलब वही वाला अल्फा वाला ही एंगल निकालना है, लेकिन अब की बार कॉस इनवर्स की टर्म में निकालना है। तो जरा हम पीछे देखते हैं, हमारे पास जो मैंने ट्रायंगल यहाँ पर बनाया था तो ये वन टू थ्री आया था, यहीं से ले लेंगे हम उसी क्वेश्चन को, क्योंकि वही वो क्वेश्चन चल रहा है। ये हमारे पास वन था, देखें एक बार पीछे, ये वन, ये टू और ये थ्री, तो ये वन था, ये टू था और ये रूट थ्री था, ये था हमारे पास। अब मेरे को इसमें कॉस की टर्म में आंसर देना है, तो भाई हमारे पास ये अल्फा है ना, कॉस की टर्म में देना है तो कॉस अल्फा होता है base upon hypotenuse, cos theta होता है base upon hypotenuse. Cos alpha base यहां पर हमारे पास root three and hypotenuse is two. मेरे को अल्फा निकालना तो निकाल लो भाई, बड़े आसान है। कॉस को उधर ले जाओ, उधर जाके ये inverse trigonometry में कन्वर्ट हो जाएगा। सो that will be, ये एक मिनट, हाँ ये इरेज करो, कॉस जो हमें निकालना है ये इधर जाके कॉस क्या हो जाएगा, इनवर्स हो जाएगा। So that will be cos inverse root three by two. So cos का जो आंसर आएगा that is root three by two. So C option is correct option. Is it clear? Clear हो चुका है ये वाला। उसके बाद हम चलते हैं बच्चों इसके थर्ड वाले पार्ट पे। अब की बार बी सी ए एंगल निकालना, बी सी ए। अब बी सी ए कौन सा है, जरा मैं कलर दूसरा चूज करूं। हाँ, B C A angle, B point ये रहा, ठीक है, सी पॉइंट हमारे पास ये रहा और ए पॉइंट हमारे पास ये है। ये वाला एंगल निकालना, ये वाला बी सी ए, समझ पा रहे हो? अब की बार जो मेरे को निकालना है वो टेम्पल के इधर वाला पार्ट निकालना है, ये वाला एंगल निकालना है। ये हमने माना था बीटा, बोला था उसने बीटा, ये एंगल निकालना है। टेम्पल था बच्चों थर्टी के हाइट पे टेम्पल, और इधर वाला जो डिस्टेंस था, देखो ये इधर वाला उसने बोला था, याद होगा आपको, तो वो था थर्टी रूट थ्री, और तो इधर वाला टेन रूट थ्री था। पीछे हमने डायग्राम में करा था टेन रूट थ्री। वैसे भी समझ पाओगे यहां से यहां तक अगर थर्टी रूट थ्री है और पूरा अगर फोर्टी है तो इसका मतलब ये टेन रूट थ्री होगा, ठीक है। मेरे को टेन की टर्म में निकालना है, फॉर्मूला लगा देते हैं हम, कुछ भी नहीं है, tan theta equal to perpendicular upon base होता है, ये हमें पता है। टेन की जगह, टेन की जगह टेन थीटा की जगह यहाँ पर बीटा दे रखा है, बीटा परपेंडिकुलर है हमारे पास यहाँ पर है थर्टी, और बेस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर है टेन रूट थ्री, तो टेन बीटा इक्वल्स टू आया हमारे पास, ये कैंसिल हुआ थ्री। अब जो हमारे पास यहाँ पर बच्चों थ्री है ना, क्या ऊपर वाले थ्री को मैं root three into root three लिख सकता हूं, क्योंकि root three into root three three होता है, root three into three root three लिख दिया मैंने थ्री को, ये कैंसिल आउट हुआ। बीटा मेरे को निकालना है, तो बीटा अगर मैं निकालूंगा तो टेन ट्रिग्नोमेट्री दूसरी तरफ जाएगी तो inverse trigonometry, तो टेन इधर गया तो ये क्या आया, tan inverse root three. So this is the option, which option is correct? D option is correct. तो ये हमारे पास थर्ड पार्ट हुआ, I hope clear हुआ होगा। फोर्थ पार्ट लेके चले हम, फोर्थ पार्ट लेके चलें। फोर्थ पार्ट में बोल रहा है एंगल ए बी सी। अरे भैया ए बी सी, ये तो वैसे आप तुक्के में भी बता सकते हो, एंगल ए बी सी ये तो आप वैसे भी बता सकते हो, नॉर्मली 90 होगा क्योंकि 9 ट्रिग्नोमेट्री लग रही है, तो आप सीधे भी बता सकते हो 90 होगा।
ये आप सीधे नहीं बता पाओगे तो ये पता, अभी हमने पीछे जो क्वेश्चन करा था बीटा, ये देखो जरा हम देखें यहां पर, यहां पर देखते हैं थर्टी, जो बीटा आया था, बीटा वाला एंगल वो आया था हमारे पास root three, root three sixty की वैल्यू होती है। और उससे हम पीछे चले बच्चों तो जो मैंने अल्फा निकाला था वो आया था cos root three by two, और cos root three by two कौन थर्टी की वैल्यू होती है। इसका मतलब यहां पर तो अब हमें करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अल्फा हमारे पास थर्टी आ रहा है, बीटा हमारे पास पीछे के क्वेश्चनों में सिक्सटी आ रहा है, तो तीनों एंगलों का सम कितना होता है नाइन्टी। इसका मतलब angle A B C must be ninety degree. और ये तो कॉमन सेंस वाली बात है कि अगर दोनों एक्यूट है इधर वाले, अल्फा और बीटा एक्यूट आ रहे हैं हमारे, तो वो राइट एंगल ही आएगा। क्लियर, ये चीज क्लियर हुई होगी। नेक्स्ट चलते हैं पांचवा पार्ट इसका, वेरी सिंपल। कह रहा है what is the domain and range of cos inverse x, cos inverse theta. Sine की और कॉस की जो डोमेन होती है, डोमेन मतलब जो इनपुट वैल्यू होती है कॉस इनवर्स की या साइन इनवर्स एक्स की, तो डोमेन होती है हमारे पास माइनस वन टू वन, आपको याद होगा। एंड रेंज जो होती है इनकी वो होती है हमारे पास साइन की जो रेंज होती है वो होती है माइनस पाई बाई टू से pi by two, and cos की जो रेंज होती है that is zero to pi. तो ये मेरा इसका डोमेन आ गया और रेंज आ गया। So which option is correct? I think C. हाँ, C option is correct, minus one to one and zero to pi. Clear आप लोगों को यहां तक क्लियर?